सन 2020 में एक पति सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंचता है मानसिक उत्पीड़न के आधार पर अपनी पत्नी से तलाक के लिए। सुप्रीम कोर्ट उस केस को खारिज कर देता है और कहता है कि अगर आपको तलाक चाहिए मानसिक उत्पीड़न के आधार पर तो आपको लोअर कोर्ट जाना होगा, जबकि उससे पहले वह लोअर कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खटखटा चुका है। तो सुप्रीम कोर्ट को ऐसा क्यों कहना पड़ा, इस पूरे केस को समझेंगे। क्या एक व्यक्ति को अपने जीवन साथी से अलग होने के लिए पंद्रह वर्ष का इंतजार करना पड़ेगा कि जबकि जीवन प्रत्याशा लगभग साठ वर्ष है, जिसमें एक चौथाई जीवन जो है एक व्यक्ति अपनी पत्नी से अलग होने के लिए न्याय का दरवाजा खटखटाने में बिता दे रहा है, तो ये कितना वाजिब है, आप कमेंट सेक्शन में बताएं। तो चलिए इस केस को समझने से पहले मैं आप लोगों को कुछ महत्वपूर्ण बातें बताना चाहता हूं कि अगर आप Unacademy पर तैयारी करना चाहते हैं तो आपके पास बहुत ही सुनहरा मौका है, आप Unacademy पर तैयारी कर सकते हैं। बहुत सारे बैचेस स्टार्ट कर दिए गए हैं, आप उन बैचेस को इनरोल कर सकते हैं लाइफ टेन कोड के माध्यम से L I F E one zero, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी ट्वेंटी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है चौदह अप्रैल तक, तो आप इस ऑफ़र को अवेल कर सकते हैं। और ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन बैचेस भी प्रारंभ कर दिए जा रहे हैं Judiciary के फिफ्थ जून 2023 से आप इन बैचेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप ऑफलाइन स्टडी करना चाहते हैं तो। तो चलिए अब हम लोग आते हैं केस के ऊपर। इस केस में क्या होता है स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। पति पत्नी दोनों जो है ना एक दूसरे के ऊपर आरोप लगा देते हैं। एक व्यक्ति जो है जीवन में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ चाहता है तो वो है सुकून, और जब उसे अपने साथ रहने वाले व्यक्ति के साथ सुकून नहीं मिलता है तो वो उससे अलग हो जाना चाहता है। लोगों को सिर्फ दो ही चीज़ें लगती हैं जिनसे सुकून आता है, लेकिन वो वास्तव में सिर्फ भौतिक चीज़ तक ही सीमित है। तो 2005 में इन दोनों की शादी हो जाती है। शादी होने के दो वर्षों बाद एक पुत्री होती है और पुत्री के होने के बाद इन दोनों के बीच में आपसी टकराव शुरू होता है। पति ने आरोप लगाया है कि पत्नी और उसके रिश्तेदारों और दोस्तों ने मिलकर जहां पर वो काम करता था वहां पर उसकी खूब भयानक पिटाई कर दी गई। क्रूरतापूर्ण व्यवहार, यानी कि समझ रहे हैं, इंसान है इंसान की तरह व्यवहार नहीं किया गया, यानी कि एक जंगली जानवर की तरह इस व्यक्ति की पिटाई हो गई। अब कोई किसी भी व्यक्ति का इतना सार्वजनिक अपमान हो जाएगा तो वो उस व्यक्ति के साथ रहना चाहेगा क्या? नहीं रहना चाहेगा। तो उन्होंने क्या कर दिया, तलाक का केस फाइल कर दिया। कहाँ पर? लोअर कोर्ट में, फैमिली कोर्ट के सामने। किंतु कोर्ट द्वारा तलाक नहीं दिया गया। अब कोर्ट ने तलाक देने से मना कर दिया। क्यों मना कर दिया? क्योंकि ये जो आरोप लगाए गए थे इसके साक्ष्य नहीं मिल पाए। इस आधार पर इन्होंने तलाक का केस फाइल किया था कि हम जहां पे काम करते हैं वहां पर मेरे साथ ऐसा ऐसा व्यवहार हुआ।
न्याय, न्यायालय जो है ना किस आधार पर न्याय देता है? साक्ष्यों के आधार पर। तो साक्ष्य मिल नहीं पाए तो जितने भी आरोप लगाए गए थे वो साबित हुए नहीं, तो फिर तलाक हो नहीं पाया। अब ऐसी स्थिति में क्या होना था? अब ऐसी स्थिति में पत्नी भी पागल हो गई कि तुमने मेरे ऊपर केस दर्ज कर दिया, तुम हमको नहीं, तुमको नहीं छोड़ेंगे। तो पत्नी ने क्या कर दिया, अपना एक बेस बना दिया दहेज वाला। इन्होंने हमारे साथ दहेज लिया और दहेज की वजह से मेरे साथ मार कुटाई करते थे, ये खूब मारते पीटते थे, तो दहेज उत्पीड़न का केस लगा दिया। पहुंचे कोर्ट, पहुंचे कोर्ट में भी जो जो इनकी पत्नी ने कोर्ट में आरोप लगाए थे वो खारिज हो गए, यानी कि सिद्ध हो ही नहीं पाए, तो ये केस भी एक तरीके से निरस्त हो गया। अब आगे पहुंचते हैं। अब इसके बाद पति बौखला गया कि पहले तो सार्वजनिक स्थान पर मेरे साथ क्रूरतापूर्ण व्यवहार किया गया, फिर दहेज उत्पीड़न। आपको पता है कि दहेज उत्पीड़न का केस लगने के बाद पुलिस किस तरीके से परिवार के साथ दुर्व्यवहार करती है, पति के साथ साथ पति के माता पिता को भी बहुत टॉर्चर किया जाता है। तो इस आधार पर जो पति थे ये हाई कोर्ट पहुंच गए और हाई कोर्ट में क्या किया कि तलाक की मांग की फिर से कि पत्नी ने दहेज का गलत आरोप लगाया है और इसकी वजह से मानसिक प्रताड़ना उसे झेलनी पड़ी है। हाई कोर्ट पहुंचे, उन्होंने कहा कि इन्होंने पहली बात तो इनकी पत्नी ने झूठा आरोप लगाया है, तो इस झूठे व्यक्ति के साथ क्यों रहे और उसकी वजह से हमें मानसिक रूप से परेशान होना पड़ा। तो हाई कोर्ट ने क्या कहा कि चलो भैया अब हम तुम्हें तलाक दे देते हैं। तलाक यहां पर मिल गया, समझिए, तलाक का आदेश हाई कोर्ट ने जारी कर दिया, लेकिन पत्नी बौखला गई और पत्नी पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट। अरे ये हमको तलाक कैसे दे सकता है? तो सुप्रीम कोर्ट क्या बोले, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये पहली बात तो मानसिक प्रताड़ना का प्रश्न है, ना कि तलाक का। भाई मानसिक उत्पीड़न हो रहा है, मानसिक प्रताड़ना आपको झेलनी पड़ी, वो बात सही है, लेकिन इस आधार पर आपको तलाक नहीं मिल सकता, क्योंकि पहली बार जब आप लोअर कोर्ट में थे, जब आप लोअर कोर्ट गए थे, तब तो मानसिक उत्पीड़न का आधार नहीं था। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट में आकर मानसिक उत्पीड़न के आधार पर या मानसिक प्रताड़ना के आधार पर आपको तलाक नहीं मिल सकता। और हाई कोर्ट के केस को, हाई कोर्ट की जो सुनवाई थी या जो उसका जजमेंट था उसको कैंसिल कर दिया गया और बोला गया कि अब इसका जो ट्रायल है अधीनस्थ न्यायालय में फिर से प्रारंभ करने का आदेश दिया जाए। यानी कि अब लोअर कोर्ट डिसाइड करेगा कि सुप्रीम मानसिक प्रताड़ना के आधार पर इन्हें तलाक मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। अब आप मुझे ये बताइए कमेंट सेक्शन में कि क्या सुप्रीम कोर्ट का दिया गया निर्णय आप इससे सहमत हैं? दूसरा, अगर कोई व्यक्ति अलग होना चाहता है जब वह उसके साथ मानसिक रूप से खुश नहीं है, लगातार वो टॉर्चर हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति के साथ रहना जरूरी है। और न्याय की प्रक्रिया के लिए इतना लंबा इंतजार क्यों करना पड़े? क्योंकि जबकि वह तीनों चरणों से होकर गुजर चुका है। लोअर कोर्ट में भी आपने देखा, फिर हाई कोर्ट भी देखा, लोअर कोर्ट के बाद आपने देखा किस तरीके से फैमिली कोर्ट में दोबारा केस गया दहेज उत्पीड़न का, दहेज उत्पीड़न के बाद वो हाई कोर्ट गया, हाई कोर्ट के बाद पत्नी पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला निरस्त कर दिया सिर्फ इस आधार पे कि ये मानसिक उत्पीड़न प्रताड़ना है। और अब आप बताइए, क्या सारी परिस्थितियां न्यायालय को नहीं दिख रही है कि इसके साथ क्या-क्या हुआ? सबसे महत्वपूर्ण बात, जब ये दो व्यक्ति एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगा ही रहे हैं, तो क्या ऐसी स्थिति में ये खुशहाल जीवन जी सकते हैं? और क्या जो इसकी बेटी है उसका विकास हो सकता है, मानसिक और शारीरिक और साथ ही साथ सामाजिक विकास? इन सारे मुद्दों पर न्यायालय को जरूर से जरूर सोचना चाहिए, क्योंकि यह फैसला दो व्यक्तियों का ना होकर यह दो परिवारों का है और दो परिवारों से जुड़े हुए सदस्यों के भविष्य का है। इस तरीके से न्यायालय को त्वरित न्याय की प्रक्रिया को अविलंब जो है ना लागू कर देना चाहिए, जिससे हमारे देश में संतोष और सद्भाव की भावना जागृत हो सके और सुचारू रूप से लोग अपने जीवन को जी सके और वैवाहिक निर्वहन का पालन कर सके और जो नहीं रहना चाहते वो अलग हो जाएं। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपके अंदर एक अवेयरनेस आई होगी और आप समझ पाए होंगे कि किस तरीके से व्यक्ति जो है ना आरोप प्रत्यारोप के चक्कर में व्यक्तिगत जीवन साथ ही साथ पारिवारिक जीवन और बच्चों का जीवन भी प्रभावित करते हैं। Thank you so much. जय हिंद।